यह हमारा contactor है स्नाइडर का ठीक है तो इसको कैसे खोलना है और इसके servicing कैसे करने ही बता नहीं वह लो और यह कैसे खुलेगा अधिकतर लोग क्या होता है स्नाइडर का contactor बहुत मुश्किल से बोले खुलता है तो अधिकतर उसे खुलने ही पाता इसलिए बता रहा हूं यह द और यह वाला 2125 नमबर, ंसी लिखा है यह देखे अर निछे भी लिखा है एंसी ठीक है यह देखे निच्छे भी अनसी लिखा है तो यह हमारा direct रहता है ठीक है और यह हमारा A1 लिखा हुआ है और यह A2 लिखा है यह हमारा कोईल है इसमें हम लोग फेज नूडल लेते हैं सिंगल फेज कोईल कहां पता चलता है यह देखें यह लिखा हुआ है ना 220 वोल्ट चाज हट्स साथ हट्स मतलब यह 220 वोल्ट तो आप समझे गए होंगे हमारा वोल्टेज है और यह वाला साट हर्ट्स और पचास हर्ट्स है यह हमारा फ्रिक्वेंसी जो हमारे भारत की बीजली की फ्रिक्वेंसी है पचास हर्ट्स है अंदर जो बार की कंट्रीज है उसमें साट हर्ट्स है ठीक है तो अभी हम लोग इसको खोलते हैं ठीक है तो वीडियो सुरू करने से पहले फ्रे यहाँ पे log हो जाता है तो आपका IronConceptator खुल नहीं पाता है ठीक है दोनों साइड से ऐसे ही करना यह क्रोल दिया है अलोग उसके बाद में हम यहाँ पेう tester रालना और दीर दीरह करना ज्यादा तागत नहीं लगा नहीं तो आपका तूट जायेगा एसे करना है यह वे देखिए खुल गया है खुलने के बाद में सिद्धा हमारा बाहर आ जाएगा आपको अगर मारकिंग करना है आसानी से तो यहा पर आप मारकिंग कर सकते हों आपको फिटिंग करने दिक्कत नहीं आएगी फिटेक है यह खुल गया है, अंदर से ऐसा होता है, फ्रेंट्स, ठीक है, यह हमारा NO हो गया, NC, और यह कोईल का, तो कोईल का कहीं से पता चलेगा आपको, यह कोईल का है, जो यहां से अंदर तक टच होता है, ठीक है, इसको हम लोग निकाल लेंगे, इसको भी यहां से करना है, यह यह देखिए यह हमारा कोयल है फ्रेंट्स यह देखिए यह जो लिखाओ नजर आ रहा था हम है वो इदर है ठीक है तो इसको हम लोग वैसे रख लेंगे और यह देखिए एक कोयल का सिरा है यह दिammet ऐसे एक सिरा तो यह रहा दूसरा वाला सिरा यह रहा है ठीक है यह हमारा इसमें हम लोग देते हैं सिंगल फिस फेज़ और नीट्रल ठीक है यह हमारा ऐसे यह लिखाओवा इधर है यह चला जाएंगा तो यहां पर ऐसे यह याँ देखते हैं किस को अब को एक फ्रिंग है इस्कों फोट खोलेंगे ताक्य कि अच्छे से पता चले और यह इसकी ब्लैड उगेर्ट खराब तो नियुक्प पूप याँ टालने का है और वैसे का वैस से इधर भी आसे यह लो लॉक होता है इसको लॉक को खोलने हैं ठेस्टर के मतले से हमें ये लॉक खोलना है को कि यह देखे होैं कि हमारा लॉक है खुल गया है कि यह देखे एक-एक पार्ट स्थी का अलग हो जाएगा फ्रेंड्स इदेखे यह उमाना खुल गया है ठीक है यहां पर यह देखिए किट अंदर जो किट होता है कॉंटेक्टर का यह देखिए यह रहा ठीक है यह ऐसा खुल गया अलग और यह भी अलग खुल गया है ठीक है यह देखिए यह हमारी जो ब्लेड है होती है यही टच होती है यह देखिए यह थ्री फेस आर वाय भी एजरी फेस और ए एन ओ और यह एंसी जो डाइक्ट रहती है ठीक है तो यह हमारी N-C हो गई और N-O हो गया और यह हमारा 3-face की यह bleeding हो गई ठीक है उसके बाद में यह जो निकला है यह हमारा coil में घुसता डारेक्ट लिए इसमें अधिकतर में यह स्नाइडर में होता है अधिकतर में इसमें नहीं होता है यह ऐसे घुस जाता है तो हमारा coil में सर और इसमें उपर ही रहता है इसना आटम में ये देखिए यहां पर बोड़ी पर लिखा हुआ रहता है ये एवन ये टूठीक है तो इसको हम लोग फिटिंग कर लेते हैं ये तो फिर वीडियो लंबा बन जाएगा तो वैसे हमें इसको फिटिंग करना है फ्रेंड ये दिर के ऐसे डालने का है उसके बाद में हमें ये वाला भी ऐसे डालना है ये लोक लग गया है ये भी लोक लग गया है दोनों लोक लग गया है मतलो हमारा कॉंटेक्टर फिटिंग हो जाएगा अभी और ये भी यहां से निकला था यहां पर लगा लेने का है और इसको ऊशे लगा लेंगे्ट यह अफिट हो गया है कुछ कर के देखना है और फिर हमें बड़ी लगाने का ठीक happy कि अजये है कुछ कुछ का फ्रेंड्स यह यह कॉन्टक्टर लग चुका है फ्रेंड्स कुछ नहीं होता है ठीक है फ्रेंट्स यह देखिए हमारा अच्छी से फिटिंग हो गया यहां से लॉक हो गया ठीक है फ्रेंट्स आपके थैंक्यू